एक्ट्रेस Shilpa Shetty के पति Raj Kundra की गिरफ्तारी के बाद कई बड़े खुलासे हुए हैं। जाँच में सामने आया है कि कुंद्रा को गिरफ्तार करने से पहले crime branch की टीम ने फाइव महीने तक कड़ी पड़ताल की है। crime branch की टीम अश्लील फिल्में बनाने वाले गिरोह का सुराग तलाश रही थी। इसी दौरान Raj Kundra का नाम सामने आया था। जाँच में सामने आया है कि ये 20 साल की स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस को टारगेट कर उन्हें कॉन्ट्रैक्ट में फंसा फिल्मों के काम के लिए मजबूर करते थे। कुंद्रा के खिलाफ the fourth of February 2021 को ही केस दर्ज कर लिया गया था। हालाँकि एक बयान के अलावा पुलिस के पास कुंद्रा के खिलाफ कुछ भी नहीं था, इसलिए उन्हें तब पकड़ा नहीं गया। पुख्ता सबूत मिलने के बाद ही गिरफ्तार किया गया। तीन दिन पहले मलाड पश्चिम के मड गांव में एक किराए के बंगले में छापा मारा गया और वहां से पुख्ता सबूत मिलने के बाद ही उन्हें गिरफ्तार किया गया। कुंद्रा पर अश्लील फिल्में बनाने और उन्हें कुछ ऐप के जरिए प्रसारित और शेयर करने का आरोप था। इस मामले में crime branch team ने C R one hundred and three two thousand and twenty first दर्ज किया था, जिसमें आईपीसी की धारा 292, 293, 420, 34 और IT act की धारा 67, 67 ए और आईपीसी की धारा 420 शामिल थी। 20 से 25 साल की स्ट्रगलिंग एक्टर्स को किया जाता था टारगेट। जांच में सामने आया है कि मड के जिस बंगले पर मुंबई पुलिस ने छापा मारा था, उसे Raj Kundra की टीम ने ट्वेंटी हजार रुपए प्रतिदिन के हिसाब से किराए पर लिया था। ऑडिशन के दौरान कपड़े उतारने को कहा जाता था। सूत्रों के मुताबिक मुंबई पुलिस को दिए बयान में एक स्ट्रगलिंग मॉडल ने बताया कि फिल्मों में शामिल ज्यादातर लड़कियां मुंबई से बाहर की रहने वाली होती थीं। सिलेक्शन से पहले सभी का प्रोफाइल शूट किया जाता था और कई बार उसने कैमरे के सामने कपड़े उतारने के लिए कहा जाता था। वीडियो को अलग अलग ऐप पर भेजा जाता था। एक्ट्रेस ने बताया कि उनका अश्लील वीडियो हिट एंड हॉट नाम के ऐप पर अपलोड था। इसमें 200 रुपए का सब्सक्रिप्शन लेने के बाद वीडियो देखने को मिलता था। एक्ट्रेस ने इसके बाद पुलिस ने शिकायत दर्ज करवाई और मामले में जांच शुरू हुई। अपनी कंप्लेंट में एक्ट्रेस ने यह भी बताया कि उनके कई वीडियो टेलीग्राम पर भी सर्कुलेट किए गए हैं। इन सब चीजों से परेशान होकर एक्ट्रेस ने मुंबई छोड़ दिया है।